हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं नाभि में बनने वाली रुई की समस्या के बारे में, क्योंकि आप में से ज्यादातर लोगों ने कभी न कभी nabhi me rui बनने की समस्या को जरूर ही एक्सपीरियंस किया होगा। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि nabhi me rui बनने की समस्या क्यों देखने को मिलती है और कैसे आप इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। तो इस टॉपिक पे पूरी इंफॉर्मेशन पाने के लिए आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, नाभि में रुई बनने की समस्या बहुत ही कॉमन होती है, जिसको कि आप में से ज्यादातर लोगों ने एक्सपीरियंस जरूर किया होगा। और अगर आपको ऐसा लगता है कि ये समस्या सिर्फ इंडिया के लोगों में ही देखने को मिलती है तो ऐसा सोचना आपका गलत है, क्योंकि ये समस्या पूरी दुनिया में ही देखने को मिलती है, स्पेशली पुरुषों में। इस समस्या को वेस्टर्न कंट्रीज में नेवल फ्लफ के नाम से जाना जाता है और साइंटिफिक टर्म में इसे belly button लिंक कहते हैं। नाभि में बनने वाली रुई की समस्या के ऊपर सबसे पहले सिडनी यूनिवर्सिटी के एक साइंटिस्ट डॉक्टर कार्ल ने लंबे समय तक इस पे रिसर्च किया और आगे चलकर 2002 में डॉक्टर कार्ल को नोबेल प्राइज से भी सम्मानित किया गया था। डॉक्टर कार्ल के अनुसार जो कपड़ा आप पहनते हैं वो आपके बॉडी के सेंट्रल पार्ट यानी कि नेवल में रगड़ खाती है और इससे वहां पे कपड़े का एक्सटर्नल रेशा कलेक्ट होने लगता है। लेकिन ऐसा अपने आप ही नहीं होता है, क्योंकि आपके नाभि में एक सूक्ष्म जीव पाया जाता है जो परजीवी ऐसा करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। डॉक्टर कार्ल के अनुसार ये नेवल फ्लफ की समस्या यूजुअली मोटे लोगों में ज्यादा देखने को मिलती है, खासकर वैसे लोगों में जिनका बॉडी पार्ट ज्यादा हेयरी होता है, जिन लोगों के चेस्ट और स्टमक पोर्शन में भी हेयर्स मौजूद होते हैं। इसके अलावा अगर आपका पेट ज्यादा निकला हुआ है या फिर तेजी से आपके केस में मोटापा बढ़ रही है तो भी नेवल फ्लफ की समस्या देखने को मिल सकती है। हालांकि अगर हेल्थ के दृष्टिकोण से देखें तो ये कोई बहुत ही कंसर्न का मैटर नहीं होता है, क्योंकि इससे आपके हेल्थ पे कोई नुकसान नहीं पहुंचता है। तो आइए अब हम जान लेते हैं कि इस नेवल फ्लफ की समस्या से कैसे आप छुटकारा पा सकते हैं। तो आयुर्वेद के अनुसार नाभि आपके पूरे शरीर का जड़ कहा जाता है और इसकी प्रॉपर सफाई करना और रात में सोने से पहले नाभि में एक बूंद तेल डालना बहुत ही उपयोगी बताया गया है। ऐसे में आप सरसों के तेल में दो चार लहसुन की कली को अच्छी तरीके से गर्म कर लें और इस तेल को आप रात में सोने से पहले अपने नाभि में एक दो बूंद डाल सकते हैं। इसके अलावा आप अपने नाभि में सप्ताह में एक से दो बार घी का ड्रॉप्स भी डाल सकते हैं। ऐसा करने से नाभि में बनने वाली रुई की समस्या से तो छुटकारा मिलती ही है, इसके अलावा नाभि में तेल डालने के और भी दूसरे कई स्वास्थ्य लाभ भी होते हैं। अगर आज की हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और ऐसे ही हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन पे भी प्रेस कर लें।